So hey students, welcome back to our channel again. So आज हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं फिफ्थ ऑफ November 2022 के कुछ Current Affairs क्वेश्चंस के ऊपर। So let's get start with the first question and the first question is who launch the biggest ever coal mining auction of 141 mines that are expected to benefit 12 states directly. So right answer of first is it's D which is Nirmala Sitharaman, जो कि हमारे यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्टर है। ओके, इसके अलावा हम बात करें तो यहाँ पे पूरी कंट्री का यहाँ पे सबसे बड़ा कोल माइनिंग ऑक्शन यहाँ पे किया गया। यहाँ पे 141 माइंस को यहाँ पे ऑक्शन कर दिया गया। ओके, मेन अगर यहाँ पे हम बात करें तो जो कोल प्रोडक्शन है, जो कोल यहाँ पे प्रोडक्शन है, उसकी यहाँ पे दो चीज़ें करनी है। पहले हमें यहाँ पे इन्वेस्टमेंट लेके आना है। अब ये इन्वेस्टमेंट जो है चाहे वो डोमेस्टिक आ जाए या फिर ये इंटरनेशनल जब मैटर नहीं करता। ओके, मेन है कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आना चाहिए। ओके, सेकेंड चीज़ यहाँ पे गैसिफिकेशन है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड गैसिफिकेशन से काफ़ी यहाँ पे फ़ायदा होता है। ओके, तो जो कोल प्रोडक्शन है उसमें यहाँ पे इन्वेस्टमेंट और गैसिफिकेशन दोनों करना है। उसके बाद जितनी भी यहाँ पे जो गैस सिलेंडर के जितने भी प्राइजेज हैं उसके प्राइजेज में यहाँ पे अब धीरे धीरे मे बी जो प्राइजेज है वो यहाँ पे कम होने के चांसेस दिख रहे हैं। ओके, साथ ही में अभी तक हम लोग जो है वो कोल के लिए लाइक एक तो इंडिया खुद यहाँ पे सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है और फोर्थ लार्जेस्ट इम्पोर्टर है। ओके, तो हम लोग जितना भी जो कोल के ऊपर हम लोग लाइक जितना परसेंट भी फॉरेन कंट्रीज़ के ऊपर डिपेंडेंट थे, अब हमें वो डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा। यहाँ पे हम लोग यहाँ पे सेल्फ सफिशिएंट बन जाएंगे किस चीज़ में, कोल प्रोडक्शन में। ओके, इसके अलावा हम बात करें तो यहाँ पे कुछ कुछ पॉलिसी है उसको भी यहाँ पे चेंज किया जाएगा सो that कि ये काफ़ी ईजी वे में यहाँ पे एक्सेसिबल हो जाए, काफ़ी जो प्रोडक्शन है उसका यहाँ पे ईजी हो जाए। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही में डीकार्बनाइजेशन भी यहाँ पे हमें करना है और रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर भी यहाँ पे बातचीत करते रहनी है और उसके ऊपर जितने भी स्टेप्स हैं वो हमें यहाँ पे लेना है। ओके, यहाँ पे हमारे कोल मिनिस्टर कौन है, तो यहाँ पे Pralhad Joshi. Okay, Pralhad Joshi. Next question is which state host 3-day civil air navigation service organization conference? Right answer of second is it's A which is Goa. तो गोवा इस चीज़ को यहाँ पे होस्ट कर रहा है। ओके, मेनली अगर इसका सिंपल चीज़ बोलें तो जितना भी यहाँ पे एयर ट्रैफिक है या फिर एविएशन, हाँ एयर ट्रैफिक जितना भी है उसको यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से मैनेजमेंट करने के लिए बोला गया। ओके, साथ ही में जितनी भी यहाँ पे एयरक्राफ्ट है उनको यहाँ पे सेफली और इफेक्टिवली यहाँ पे काफ़ी मतलब उसको अच्छे तरीके से काम करना होगा और जो पैसेंजर की जितनी सेफ्टी है उसको यहाँ पे बरकरार रखना। ओके, साथ ही में जितने भी यहाँ पे एविएशन सेक्टर में जितने भी डिपार्टमेंट है उसको यहाँ पे डिजिटलाइजेशन और साथ में ऑटोमेटिव यहाँ पे करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, डिजिटलाइजेशन जो है वो काफ़ी यहाँ पे ईजी हो जाएगा कोई भी काम करने के लिए और जब ऑटोमेटिक हो जाएगा तो यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें लाइक आराम से हो जाएंगी, वहाँ पे मैन पावर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ओके, साथ ही में जितना भी हमारा एविएशन सेक्टर है उसको यहाँ पे इम्प्रूव करने के लिए हमें यहाँ पे कोलैबोरेशन करना पड़ेगा अलग-अलग कंट्रीज़ के साथ। स्पेशली अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो एशिया पैसिफिक रीजन है इसमें हमें यहाँ पे कोलैबोरेट करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है सो that कि जो टेक्नोलॉजी है हमारी वो यहाँ पे इम्प्रूव कर सके। ओके, साथ ही में अपना यहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन भी है या फिर कह सकते हो कि एक सिस्टम है, complete air traffic system. Okay, CATS, याद रखिएगा इस चीज़ को, ये काफ़ी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। ओके, कैट्स जो है वो यहाँ पे हमें एक, हमारा एक विजन है कि 2024 तक यहाँ, सॉरी 2024 नहीं 2045 तक यहाँ पे हम लोग जो एयर ट्रैफिक मैनेजमेंट है उसको हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से कर पाए। ओके, और मतलब इन फ्यूचर कोई भी यहाँ पे एरोप्लेन क्रैश करके कोई भी मतलब यहाँ पे हादसा वगैरह ना हो पाए। Okay, next question is which ministry release report on performance grading index for state and UT. So right answer of third is it's B which is ministry of education. समझ लो कि यहाँ पे जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है अगर इसने निकाला तो डेफिनेटली यहाँ पे स्कूल एजुकेशन सिस्टम के ऊपर पूरा यहाँ पे बात होने वाला है। ओके, तो इसके अंदर जितने भी यहाँ पे लाइक हमारी कंट्री में जितने भी स्टेट्स हैं, जितने भी यूनियन टेरिटरीज हैं, उनके स्कूल एजुकेशन सिस्टम को यहाँ पे लेके आया गया। ओके, और बोला गया कि भाई जो सबसे बेस्ट है उनको टॉप पे रखो और सबसे वर्स्ट है उनको डाउन पे रखो। ओके, तो यहाँ पे क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो है वो यहाँ पे मेन यहाँ पे मायना मायने करता है। साथ ही में यहाँ पे बोला गया कि भाई यहाँ पे हमें कुछ नए पॉलिसीज़ को यहाँ पे अडॉप्ट करने पड़ेंगे, कुछ नए पॉलिसी मेकिंग करने पड़ेंगे, और यहाँ पर जितने भी यहाँ पे कोर्स यहाँ पे हैं अभी इंडिया में उन सबको यहाँ पे कुछ कुछ इम्प्रूव भी करना पड़ेगा और उसमें सिलेबस में भी चेंजेस यहाँ पे करने होंगे। ओके, इसके अलावा न्यू एजुकेशन पॉलिसी है वो भी यहाँ पे इंप्लीमेंट किया जा सकता है। और अगर हम बात करें यहाँ पे तो परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स के अंदर कौन सबसे टॉप पे आया, तो कुछ स्टेट्स हैं यहाँ पे केरला हो गया, पंजाब हो गया, यूनियन टेरिटरीज में यहाँ पे छत्तीसगढ़, चंडीगढ़ हो गया, महाराष्ट्र, गुजरात एंड राजस्थान, आंध्र प्रदेश, लद्दाख, ये सारे कुछ यहाँ पे टेरिटरीज हैं जो कि काफ़ी यहाँ पे बेहतरीन परफॉर्मेंस किया है और बिहार काफ़ी नीचे आया हुआ था। Okay, next question is two women officer has been appoint promoted to IG rank for first time in which paramilitary force? Right answer of fourth is it's C which is CRPF, it's Central Reserve Police Force में यहाँ पे फर्स्ट टाइम दो वुमेन ऑफिसर्स को यहाँ पे आईजी रैंक पे यहाँ पे प्रोवाइड किया, प्रमोट किया गया। ओके, एक है हमारी एनी एब्राहम, दूसरी है सीमा दुहिया। ओके, सीमा दुहिया। तो यहाँ पर जो एनी एब्राहम जो है उनको यहाँ पे रैपिड एक्शन फोर्स का यहाँ पे हेड बना, कह, कह सकते हो कि यहाँ पे हेड बनाया गया। Okay, rapid action force. Okay, इसके अलावा जो हमारे यहाँ पे सीमा दहिया है इनको यहाँ पे बिहार सेक्टर का पूरा आर सी आर पी एफ का जितना भी हेड है, मतलब बिहार सेक्टर में जितना भी सी आर पी एफ का जो मुख्यालय है उनका यहाँ पे हेड बना दिया गया। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो वुमेन अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो यहाँ पे लेके आना, साथ ही में इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही में यहाँ पे जो लाइक जो सी आर पी एफ और अपने आप में ही एक जो पैरामिलिट्री होता है वो काफ़ी यहाँ पे चैलेंजिंग जॉब है, तो वहाँ पर भी इनको लाइक कह सकते हैं कि यहाँ पे इनको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करना, एम्पावरमेंट, इक्वल चैलेंजेस, सब कुछ यहाँ पे इक्वालिटी पे ध्यान रख के करना चाहिए। ओके, यहाँ पे किया गया है। Next question is which state Hongkong airport rename as a Donyi Polo airport? So right answer of fifth is it's a D which is Arunachal Pradesh. Okay, तो अरुणाचल प्रदेश में जो यहाँ पे चेंज किया गया है इसके पीछे ट्रेडिशन एंड कल्चर के ऊपर मतलब यहाँ पे किया गया। ओके, दोइंग मतलब होता है सन और पोलो का मतलब होता है मून। ओके, तो सन और मून जो है वो अरुणाचल प्रदेश के कल्चर और हेरिटेज में, कल्चर या फिर वहाँ का जो ट्रेडिशन है उसके अंदर काफ़ी एक इंपॉर्टेंस मान्यता है और उसी के तहत यहाँ पे इनका नाम चेंज किया गया। ओके, इसके अलावा हम बात करें तो यहाँ पे जो दोंगी पोल एयरपोर्ट है, यहाँ पे ये एक तरीके से कह सकते हो कि पूरा यहाँ पे एक ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट है, यानी कि इसमें जितना भी पावर आता है उसमें मैक्सिमम पावर जो है वो यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी के थ्रू आता है। और ये एयरपोर्ट जो है वो 2019 में आया था और ये अरुणाचल प्रदेश का फर्स्ट ऐसा एयरपोर्ट है जो कि ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट आता है। ओके, अगेन ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट था, लेकिन थोड़ा सा इम्पोर्ट थोड़ा सा important. Okay, next question is TP Rajeevan, who has passed away on November 2nd, was a renowned name in which field? So right answer of six is it's a D, which is writing. Okay, तो इनका नाम जो था वो राइटिंग में था। ये एक मलयालम एंड English पोएट थे। ओके, साथ ही में ये स्क्रिप्ट राइटर और नोवेलिस्ट भी थे। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो इनको यहाँ पे केरला साहित्य अकेडमी अवार्ड भी इनको अवार्ड से इनको नवाजा गया था। इसके अलावा हम बात करें तो इन्होंने यहाँ पे काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया था केरला और उसके इन्फॉर्मेशन को ऑल ओवर वर्ल्ड में यहाँ पे पॉपुलर करने के लिए, जो भी उनका यहाँ पे ट्रेडिशन है उसको यहाँ पे पॉपुलर और मतलब सबको यहाँ पे बताने के लिए कि भाई हम लोग क्या क्या करते हैं, वो ये सब किताबों में लिख दिया है, आप पढ़ लो। ओके, बहुत बड़े नोवेलिस्ट, बहुत बड़े स्क्रिप्ट राइटर, पोएस्ट और बहुत बेहतरीन इंसान। Okay, Next question is a noted Gandhian and founder of Self-Employed Women Association, Abena Bhatt, when did passed away? So right answer of seventh is it's B, which is 2nd of November. One of the most important question आज की वीडियो का। ओके, रीजन इज दैट कि एबना भट्ट जो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी रह चुकी हैं इंडिया के पर्सपेक्टिव से। ओके, 89 ईयर्स की इनकी एज थी और उसके बाद एज इश्यूज के कारण इनकी मृत्यु हो गई। ओके, शहीद कहेंगे इनको। ओके, इसके अलावा हम बात करें तो इन्होंने वुमेन एम्पावरमेंट के लिए काफ़ी काम किया है। Even she is a women empowerment activist भी रह चुकी हैं। इनको यहाँ पे पद्म भूषण अवार्ड मिल चुका है, साथ में रमन्ना मैग्सेसे अवार्ड यहाँ पे मिला है। इसके अलावा इनको यहाँ पे गा-, इंदिरा गांधी पीस प्राइज़ मिल चुका है। काफ़ी मतलब इनका मतलब जो नाम था वो इंटरनेशनल लेवल में काफ़ी ज़्यादा फेमस था। जितनी भी यहाँ पे यूएनओ है, इसके जितने भी ब्रांचेज हैं उन सब के अंदर एक तरीके से इनका मतलब कई, कई बार यहाँ पे इंडिया को रिप्रेजेंट किया है, वुमेंस को रिप्रेजेंट किया है और काफ़ी यहाँ पे इंपॉर्टेंट। ओके, इनका जो यहाँ पे अपना जो सेल्फ एम्प्लॉयड वुमेन एसोसिएशन है, यहाँ पे 2 मिलियन से ज़्यादा यहाँ पे वर्कर्स हैं या फिर मेंबर्स हैं इनके अंतर्गत यहाँ पे काम कर रही हैं। ओके, साथ ही में ये मेंबर ऑफ राज्यसभा भी रह चुकी हैं और मतलब बहुत सारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में हेड रह चुकी हैं, वहाँ पे लोगों को संबोधित कर चुकी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहा है। ओके, तो वंस अगेन क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा ये वाला इंपॉर्टेंट है। ओके, काफ़ी ज़्यादा मतलब बहुत। Okay, Next question is who has launched the Citizen Engagement and Communication Program at Tura, West Garo Hill District of Meghalaya? So right answer of eighth is it's A, which is Conrad Kongkal Sangma. Okay, ये जो है समा संगमा, ओके संगमा, कोनाड कोंकल संगमा, ये जो है यहाँ पे सीएम है कहाँ के, मेघालय के। ओके, नाम थोड़ा सा डिफरेंट है भाई क्योंकि वहाँ पे कल्चर अलग है, वहाँ पे नाम भी अलग होता है, इस नाम का मतलब भी अलग होगा। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट जो है वो अपने लोगों को यहाँ पे जितनी भी यहाँ पे स्कीम्स या फिर जितने भी यहाँ पे प्रोग्राम्स यहाँ पे लॉन्च करती है उसके बारे में यहाँ पे उनको इन्फॉर्म करने के लिए यहाँ पे ये प्रोग्राम या फिर यहाँ पे हाँ इस प्रोग्राम को यहाँ पे आयोजित किया गया। ओके, साथ ही में उनको यहाँ पे सही टाइम पे मतलब जो जितने भी यहाँ पे प्रोग्राम्स या फिर जितने भी यहाँ पे चीज़ें स्कीम्स यहाँ पे लॉन्च होती है उसके बारे में अपडेट रहने के लिए यहाँ पे ये पर्टिकुलर प्रोग्राम किया गया कि भाई आप लोग कैसे यहाँ पे अपडेट रह सकते हैं। ओके, एंड जितनी भी स्कीम्स है उसके इंफॉर्मेशन एंड प्रॉपर वे में यहाँ पे जो गवर्नेंस है उसको यहाँ पे करने के लिए भी इस चीज़ को यहाँ पे किया गया था। ओके, काफ़ी नॉर्मल सा चीज़ है बिकॉज ये जो है ये हर स्टेट हमेशा करती रहती है और अपने गवर्नमेंट प्रोग्राम्स को, बेनिफिट्स को और जितनी भी स्कीम्स है उसके बारे में लोगों को बताती रहती है ताकि नेक्स्ट चुनाव में काम आए। ओके, मेघालय में ये करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज वहाँ के लोग जो हैं वो उतना एजुकेशन नहीं है एंड वो एजुकेशन भी वो प्रोवाइड कर रहे हैं जो कि अच्छी बात है, और साथ ही में ये अवेयरनेस प्रोग्राम भी यहाँ पे लॉन्च किया हुआ है। Okay, next question is who has assumed the additional charge of chairman and managing director of Bharat Petroleum Corporation Limited? Right answer of ninth is it's C, which is Vesta Ramakrishnan Gupta. Okay, काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज हमारा देखो इंपॉर्टेंट मैं बार बार इसलिए नहीं बोलता हूँ क्योंकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट ये है हमारे देश के लिए। ओके, तो उसमें अगर कोई भी यहाँ पे चेयरमैन और यहाँ पे मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया तो वो भी यहाँ पे ज़रूरी हो जाता है। ओके, क्वेश्चन थोड़ा सा लाइक आपको यहाँ पे याद रखना पड़ेगा कि हाँ भाई बीपीसीएल का यहाँ पे नया या कह सकते हो या फिर एडिशनल चार्ज में कौन था, ये था, ये थे। ओके, तो इस तरीके से आपको याद रखना। साथ ही में अगर हम बात करें तो इससे पहले देखो यहाँ पे इनको क्या मिला, एडिशनल चार्ज मिला, यानी कि ये फुल यहाँ पे बने नहीं है, यहाँ पे इनको एडिशनली बनाया गया। ओके, कि अगर कुछ भी जो प्रेजेंट वाले होंगे उनको कभी भी लाइक रिटायरमेंट होगा उनका तो इनको यहाँ पे बना दिया जाएगा। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये जो हमारे रामकृष्णन गुप्ता जो हैं यहाँ पे बीपीसीएल के ये फाइनेंशियल डिपार्टमेंट में डायरेक्टर थे। ओके, यानी कि ये ऑलरेडी यहाँ पे काम कर चुके हैं and just because of his great work, great contribution to BPCL and उसकी वजह से इनको यहाँ पे एडिशनल चार्ज यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है। ओके, जो कि अगेन काफ़ी अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। Next question is who has been elected as the Prime Minister of Israel on November 2022? So right answer of 10th is it's D, which is Benjamin Netanyahu. Okay, ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ओके, क्योंकि ये क्वेश्चन तो यूजुअली पूछेगा नहीं बिकॉज सबको पता चल जाएगा कि भाई क्या है, लेकिन स्टिल काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। ओके, यहाँ पे बेंजामिन नेतन्याहू जो है काफ़ी मतलब इससे पहले भी यहाँ पे प्रधानमंत्री रह चुके हैं, दोबारा से यहाँ पे री इलेक्ट हो चुके हैं। ओके, इनको यहाँ पे अराउंड 90% जो वोट शेयर है यहाँ पे लोगों के द्वारा यहाँ पे मिला एंड इससे पहले यहाँ पे नेफ्ताली बेनेट थे। ओके, तो नेफ्ताली बेनेट से पहले कौन थे? बेंजामिन नेतन्याहू, और इसके बाद वापस से कौन आ गया? बेंजामिन नेतन्याहू। ओके, तो एक तरीके से कह सकते हैं कि पहले यहाँ पे बीच में ये यहाँ पे ये दोनों बार बेंजामिन नेतन्याहू और ये नेफ्ताली बेनेट। ओके, तो ये इतना क्रोनोलॉजी आपको याद नहीं रखना, बस यही याद रखना है कि ये री इलेक्ट यहाँ पे कर दिए गए हैं। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड ये थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये जो बेंजामिन नेतन्याहू हैं ये 73 ईयर्स ओल्ड है। इनके भाई साहब जो हैं ये एक आर्मी में चीफ, लाइक आर्मी में कर्नल रैंक के थे। ओके, और शहीद हो गए थे काफ़ी बेहतरीन एक ऑपरेशन में। Okay, next question is which company has constructed a wind turbine that is taller than the Statue of Unity? So right answer of 11th is it's A, which is Adani New Industry Limited. Okay, तो यहाँ पे एक विंड टर्बाइन यहाँ पे लॉन्च किया गया है जो कि स्टैचू ऑफ यूनिटी से भी लंबा है। ओके, स्टैचू ऑफ यूनिटी कितना लंबा है? 182 मीटर्स। ये कितना लंबा है जो यहाँ पे नया वाला विंड टर्बाइन बन रहा है, ये कितना लंबा है? 200 मीटर्स। ओके, 200 मीटर। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पे जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं या फिर जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी में यहाँ पे काम कर रही है। ये कहाँ पे किया गया? मुद्रा पोर्ट के ऊपर, जो कि गुजरात में। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे कंट्री का लार्जेस्ट विंड टर्बाइन भी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये जो अपना जो विंड टर्बाइन है, लाइक यहाँ पे 200 मीटर्स बता रहा है, यानी कि कह सकते हो कि यहाँ पे 40 माले की पूरी बिल्डिंग जितनी लंबी होती है उतना लंबा सिर्फ ये होने वाला है। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे 5.2 मेगावाट का पूरा ये पावर जनरेट करेगा और इतने पावर में 4000 से ज़्यादा घरों को यहाँ पे बिजली मिल जाएगी 24 आवर्स। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी अच्छी बात है कि यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर काम कर रहा है। इससे जो हमारा इन्वायरमेंट है वो काफ़ी यहाँ पे अच्छे तरीके से काम करेगा और हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। कार्बन इमिशन जो है वो भी यहाँ पे कम हो जाएगा और लोगों को इसके बारे में पता चलेगा। ओके, बस एक यही दिक्कत है कि इसको यहाँ पे हर स्टेट में ये चीज़ें यहाँ पे करनी चाहिए। ओके, अडानी जी को, ठीक है, पैसा बहुत है तो कर सकते हैं ये। Next question is who has been appointed as the Chief Executive Officer of Energy Efficiency Service Limited? So right answer of 12th is it's B, which is Vishal Kapoor. Okay, तो विशाल कपूर को यहाँ पे सीईओ बना दिया गया किस चीज़ का? Efficiency service, okay, energy efficiency service limited का। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इससे पहले ये जॉइंट सेक्रेटरी थे कहाँ पर? मिनिस्ट्री ऑफ पावर में। वहाँ पर भी इनका काफ़ी बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा था। वहाँ पे साइबर सिक्योरिटी, इसके अलावा IT initiative in power, power sharing, इसके अलावा पावर डिस्ट्रीब्यूशन में भी इनका काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे एक्सपीरियंस रहा है। तो इनको यहाँ पे बोला गया है कि चलो भाई आपको जब इतना रहा है तो आप यहाँ पे सीईओ बन जाओ। ओके, इसके अलावा हम बात करें तो ये इंडियन रेलवे के साथ भी यहाँ पे काम कर चुके हैं, वहाँ पर भी काफ़ी सारे यहाँ पे इलेक्ट्रिफिकेशन का काम, डेवलपमेंट का काम किया। ओके, काफ़ी ज़रूरी काम इन्होंने किया। Okay, next question is the river festival 2022 Ganga Utsav is celebrated on, so right answer of 13th is it's C, which is 4th of November. Okay, काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी क्वेश्चन है ये वाला। एंड ये जो है 75 डिफरेंट अलग अलग जगहों पे यहाँ पे इसको किया गया पूरे देश में। ओके, ये जो है यहाँ पे सेंट्रल लेवल, स्टेट लेवल और डिस्ट्रिक्ट तीनों लेवल जितने भी हैं वो यहाँ पे किया गया। ओके, इसके अलावा हम बात करें तो यहाँ पे क्लीन गंगा इनिशिएटिव काफ़ी मतलब इंपॉर्टेंट है।
इसके अलावा जितना भी यहाँ पे हम लोग इसको साफ़ करने के लिए फंडिंग करते हैं वो भी यहाँ पे ज़रूरी है। एंड यहाँ पे जितना भी हमने यहाँ पे अभी तक अचीवमेंट किया है उसके बारे में भी लोगों को यहाँ पे बताया गया कि भाई हमने इतना गंगा को क्लीन कर लिया, ये सारे यहाँ पे स्टेप्स लिए गए हैं, सब कुछ यहाँ पे बताया गया। ओके, इसके अलावा यहाँ पे art, culture, dance, music, knowledge, एक तरीके से कह सकते हो कि पूरा यहाँ पे उत्सव ही यहाँ पे बनाया गया जो कि यहाँ पे दिया हुआ भी है। इसके अलावा यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया से लोग यहाँ पे आए थे, साथ ही में कुछ कुछ यहाँ पे इंटरनेशनल डेलीगेशन भी आया था देखने के लिए कि भाई गंगा कितना अच्छे तरीके से काम किया गया उसमें। ओके, और साथ में इस पर्टिकुलर फेस्टिवल में यहाँ पे पार्टिसिपेट करने के लिए भी लोग आए थे। ओके, काफ़ी ज़रूरी है। Next question is who launched new complaint management system portal of Central Vigilance Commission in Vijay, uh, Vigyan Bhavan, New Delhi? So right answer of 14th is it's D, which is Narendra Modi. Okay, तो नरेंद्र मोदी जो है इन्होंने यहाँ पे एक नया पोर्टल यहाँ पे ओपन किया गया। इस पोर्टल के जरिए हर इंसान जो भी यहाँ पे कंप्लेंट रजिस्टर्ड करेगा उसके अपने कंप्लेंट कहाँ तक पहुँचा है, कितना उसका मतलब अपडेट, क्या क्या अपडेट हुआ है, उसके ऊपर कितना काम हुआ है, सब कुछ इसको यहाँ पे एंड टू एंड यहाँ पे पता चलता जाएगा। ओके, काफ़ी ज़रूरी है। यहाँ पे जब भी हम लोग यहाँ पे कोई भी कंप्लेंट करते हैं तो उस कंप्लेंट के ऊपर अच्छे तरीके से काम होना, एक्शन लेना काफ़ी ज़रूरी होता है। और यहाँ पे मेनली जो यहाँ पे विजिलेंस है ये यहाँ पे बेसिकली करप्ट लोगों को यहाँ पे पकड़ती है, जो भी यहाँ पे फ्रॉड वगैरह या फिर ब्लैक मनी ये सब रखते हैं उनको यहाँ पे सीधा पकड़ती है। ओके, तो ये भी ज़रूरी है। और आप यहाँ पे किसी भी इंसान के बारे में, किसी भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय के बारे में यहाँ पे शिकायत दर्ज कर सकते हैं। ओके, और उसके ऊपर जो भी यहाँ पे एक्शन होगा वो काफ़ी जल्दी यहाँ पे लेने के लिए बोल दिया गया। Okay, next question is when we observe world tsunami awareness day every year. So right answer of fifteenth is it's B, which is fifth of November. Okay, तो फिफ्थ ऑफ November को हम लोग यहाँ पे वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे यहाँ पे ऑब्जर्व करते हैं। सबको पता है कि भाई सुनामी जो है one of the most destruction वाली चीज़ों में से एक है। हमारा उड़ीसा जो है यहाँ पे काफ़ी अफेक्टेड रहता है, सुनामी हो गया, साइक्लोन हो गया, इन सब चीज़ों से। इसके अलावा यहाँ पे अर्ली वार्निंग सिस्टम यहाँ पे लगाने के लिए बोला है। ओके, अर्ली वार्निंग सिस्टम से जब भी यहाँ पे सुनामी आएगा तो उससे हमें पहले पता चल जाएगा किस हिस्से में आ रहा है, उसके बारे में पता चल जाएगा और वहाँ से लोगों को इवैक्यूएट कर लिया जाएगा पहले ही, ताकि कम से कम यहाँ पे डिस्ट्रक्शन हो पाए। ओके, इसके अलावा अगर हम बात करें तो ओडिशा जो है यहाँ पे ऑलरेडी काफ़ी यहाँ पे अच्छे तरीके से इस, इन सब चीज़ों को मैनेज करना सीख गया है। और अगर हम बात करें कि सुनामी यहाँ पे जनरेट या फिर होता कैसे, तो यहाँ पे जब भी ओशियन के अंदर जब भी यहाँ पे अर्थक्वेक आएगा तब तब यहाँ पे सुनामी जो है वो जनरेट होता है या फिर उठ जाता है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड ज्योग्राफी अगर आप पढ़ोगे तो आपको सुनामी के बारे में सब कुछ पता चल जाएगा। ओके, इसके अलावा हमें यहाँ पे प्रॉपर स्टेप्स, प्रॉपर प्रिकॉशंस यहाँ पे लेने होते हैं और जितनी जल्दी हो सके हमें अपने लोगों को बचाना चाहिए और कम से कम डैमेज को यहाँ पे करना चाहिए, लाइक होगा। ओके, इस काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। This is it guys, PDF description में है and thank you for watching this video.